नमस्कार, आप देख रहे हैं APN NEWS. मैं हूं आपके साथ शालिनी श्रीवास्तव। रुक करते हैं स्टेट बुलेटिन की ओर। गुमला के चैनपुरा थाना क्षेत्र के टोंगो इलाके में पुलिस और भाकपा माओवादियों नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हो गई, जिसमें इनामी नक्सली लाजिम अंसारी ढेर कर दिया गया। मुठभेड़ के बाद पूरे इलाके में पुलिस का सर्च अभियान जारी है। कल भी पुलिस ने तीन लाख के इनामी नक्सली राजेश उरांव को मुठभेड़ में मार गिराया था। साहिबगंज में बीते 26 मई को जिलेबिया घाटी स्थित क्रेशर प्लांट में हुई भीषण डकैती का खुलासा पुलिस ने कर दिया है। इस मामले से संबंधित जानकारी पुलिस अधीक्षक अनुरंजन किस्पोट्टा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस को दी। बीते दिनों क्रेशर प्लांट में डकैती की घटना घटित हुई थी, जिसमें अनुमंडल पुलिस अधिकारी राजेंद्र दुबे के नेतृत्व में एसआईटी टीम का गठन किया गया। टीम ने कुल नौ अपराधियों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की। साथ ही पुलिस अधीक्षक ने बताया कि लूटे गए क्रशर में चलने वाली मोटर, कटा हुआ मोटर का बॉडी, लोहे का कटर मशीन, लोहे का ढक्कन, गैस कटर पाइप और नोजल सहित लोहे का भारी भरकम सामान भी बरामद किया गया है। बोकारो जिले के चास अनुमंडल पदाधिकारी दिलीप प्रताप सिंह शेखावत ने सदर अस्पताल बोकारो का औचक निरीक्षण किया। इस दौरान उन, उनके साथ civil surgeon doctor Abhaybhushan Prasad भी मौजूद रहे। जानकारी के मुताबिक एसडीएम ने सभी वार्ड और ओपीडी में बैठे चिकित्सकों के चैम्बर का निरीक्षण किया और इलाज कराने आए सभी मरीजों की संख्या भी जानी। वहीं खुद की बीपी और शुगर की जांच कराते हुए एसडीएम दिलीप सिंह शेखावत ने कहा कि गरीब लोगों के लिए सदर अस्पताल एक उम्मीद की किरण है, क्योंकि जो गरीब बड़े अस्पतालों में इलाज नहीं करा पाते हैं उनका इलाज सदर अस्पताल में होता है। इस निरीक्षण के दौरान सभी चिकित्सक ओपीडी में मौजूद रहे और सभी से अपील करते हुए कहा गया कि यदि मरीज अस्पताल में रहे तो उनका इलाज किए बिना कोई भी डॉक्टर बाहर न आए।
जामताड़ा जिले के नाला प्रखंड मुख्यालय से महज चार किलोमीटर दूर चौरानवे एकड़ जमीन पर काजू का बगान फैला है, जहां कुल सत्रह हजार काजू के पेड़ हैं, लेकिन प्रोसेसिंग के अभाव में ये काजू कौड़ी के भाव बिक रहे हैं। आसपास के स्थानीय लोग इस बगान से काजू ले जाकर नजदीकी हाट बाजार में 50 से 90 रुपए किलो बेच देते हैं, जिससे सरकार को हर साल लाखों का नुकसान हो रहा है। हालांकि नाला विधायक और झारखंड विधानसभा स्पीकर रविंद्रनाथ महतो का कहना है कि काजू बर्बाद नहीं हो रहे हैं, स्थानीय लोग उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन जल्द ही प्रोसेसिंग का काम किया जाएगा, जिससे कि स्थानीय लोगों को रोजगार मिल पाएगा। वहीं जिला उपायुक्त ने कहा कि जल्द ही काजू प्रोसेसिंग का काम शुरू होगा। रोहतास जिले के करगहर थाना क्षेत्र में एक टायर दुकानदार की चाकू गोद कर हत्या कर दी गई है। हत्या का आरोप उसके ड्राइवर पर लगाया गया है। करगहर बाजार में मोहम्मद कुदुस का टायर की दुकान है, बता दें कि उसकी दुकान है, वहां भाड़े पर गाड़ी वो चलाता है। उसी भाड़े के गाड़ी के ड्राइवर मोहम्मद अफजल ने देर शाम को टायर दुकानदार मोहम्मद को चाकू से गोद दिया। वहीं घायल दुकानदार को सासाराम के सदर अस्पताल लाया गया है, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। वहीं पुलिस ने आरोपी मोहम्मद अफजल को गिरफ्तार कर लिया है। उसके पास से पुलिस ने हमला करने वाला धारदार हथियार भी बरामद कर लिया है। आशंका व्यक्त की जा रही है कि पैसे के लालच में ये हत्या हुई है। फिलहाल करगहर थाना क्षेत्र की पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। Bihar के रोहतास के करगहर थाना क्षेत्र के पास आधा दर्जन से अधिक लोग घायल हो गए। ये हादसा सासाराम चौसा पर सौवार गांव के निकट अनियंत्रित क्रूजर गाड़ी के पलट जाने से हुआ, जहां सभी घायलों को स्थानीय लोग और परिजनों की मदद से करगहर के अस्पताल पहुंचाया गया। जानकारी के मुताबिक बता दें कि प्राथमिक उपचार के बाद सभी घायलों को सासाराम के सदर अस्पताल रेफर किया गया है। वहीं करगहर थाना क्षेत्र के पटवडीड गांव पासवान के घर बारात लेकर झारखंड के छतरपुर गए थे, जहां से वापस लौटने के दौरान ये घटना हुई है।
आज विश्व साइकिल दिवस है। इस मौके पर धूरी सिविल हॉस्पिटल ने अलग अलग संस्था के सहयोग से साइकिल रैली निकाली। इस साइकिल रैली का मकसद शहर में अच्छी सेहत और बीमारियों से दूर रहने के लिए साइकिल चलाकर कसरत करना था। धूरी सिविल हॉस्पिटल के डॉक्टर नारायण सिंह ने बताया कि साइकिल रैली का मुख्य उद्देश्य यही है कि नशे को छोड़ा जाए, अच्छी सेहत बनाई जाए। अगर लोग साइकिल चलाएंगे तो उनकी सेहत अच्छी होगी। फिलहाल यहाँ रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद फिर हाजिर होंगे।